हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। और गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे injection amoxicillin and potassium clavulanate के बारे में। तो गाइस यहाँ जो आप इंजेक्शन मेरे हाथ में देख रहे हैं ये एक जेनरिक इंजेक्शन है, मतलब दवाई अपने साल्ट नेम से है, केमिकल नेम से है। और गाइज ये प्रिस्क्रिप्शन वाला है। तो चलिए समझ लेते हैं इसके क्या क्या फायदे होते हैं। तो ये सिर्फ इंट्रावेनस रूट से दिया जाने वाला इंजेक्शन है, मतलब सिर्फ आईवी रूट से दिया जाएगा, पेशेंट की नस में दिया जाता है डॉक्टर की सलाह से। और गाइज ये एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibiotic injection होता है, मतलब एक ऐसी मेडिसिन होती है, एक ऐसा इंजेक्शन है बैक्टीरिया की वजह से होने वाले इन्फेक्शन को ठीक कर देता है। तो गाइज ये एक पेनिसिलिन एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है जो कि बीटा लैक्टम इनहिबिटर कॉम्बिनेशन होता है इसके अंदर में, क्योंकि Amoxicillin इसके अंदर पेनिसिलिन ग्रुप की मेडिसिन है, जबकि Potassium Clavulanate एक बीटा लैक्टम इनहिबिटर होता है जो कि इसके कार्य करने की क्षमता को बढ़ा देता है, मतलब इसके वर्क को बूस्ट कर देता है। तो गाइज इसका अगर हम यूज जाने तो अगर किसी को निमोनिया है, लंग्स का इन्फेक्शन है, तो निमोनिया और फेफड़ों के इन्फेक्शन को ठीक करता है। किसी को चेस्ट का पेन है इन्फेक्शन होने की वजह से, ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम हो रही है, श्वास नली में इन्फेक्शन है, गीली खांसी आ रही है बलगम के साथ में, जो कि लंग्स इन्फेक्शन और निमोनिया की कंडीशन में देखने को मिलती है, म्यूकस निकलता है साथ में, तो ऐसी कंडीशन को ठीक करता है, ऐसी समस्या को खत्म करता है। गाइज अगर किसी को सर्जरी होनी है तो इसको प्री और पोस्ट सर्जरी के दौरान भी यूज किया जाता है। सर्जरी से पहले भी डॉक्टर दे सकते हैं ताकि इन्फेक्शन ना फैले, और सर्जरी के बाद भी दे सकते हैं, इसलिए कि जो जख्म है, जो कट या वुंड है, वो जल्दी जल्दी ठीक हो, उसमें किसी तरह का इन्फेक्शन ना फैले। और जो मरीज को टाँके लगते हैं, स्टिचेस लगते हैं, उसके इन्फेक्शन को भी रोकता है, उनमें इन्फेक्शन ना फैले, इसलिए भी डॉक्टर देते हैं। अगर किसी को एक्सीडेंटल इंजरी हुई है जिसमें कि उसको कोई चोट लगी है और उसको जल्दी ठीक करना हो, तब भी डॉक्टर इसका यूज़ करते हैं, मतलब उसकी जो इंजरी है उसका जल्दी हील अप हो सके और उसमें इन्फेक्शन से बचाया जा सके, तो ऐसी कंडीशन को ठीक करने के लिए डॉक्टर इसको देते हैं। इसके अलावा अगर बात करें किसी को बोन्स और जॉइंट का इन्फेक्शन फैल गया है, बोन्स और जॉइंट्स के अंदर में हड्डियों में इन्फेक्शन हुआ है, तो इसमें काफ़ी अच्छा होता है। ओटाइटिस मीडिया अगर किसी को हो रहा है, जिसको कान का इन्फेक्शन कहते हैं, ईयर इन्फेक्शन हो जाता है, इसमें कान के बीच वाले हिस्से में जो है इन्फेक्शन फैलता है, जिसमें पस आने लगता है कान से और कान से मवाद निकलता है, और इन्फेक्शन फैलने की वजह से जो मरीज़ है वो काफ़ी परेशान हो जाता है, कंडीशन काफ़ी ख़राब हो जाती है, तो इसको ठीक करता है। गाइज अगर किसी को डेंटल इन्फेक्शन है या डेंटल इन्फेक्शन को रोकने के लिए, मान लीजिए किसी की कोई दांत का कोई प्रोसीजर होना है, तो उसको डॉक्टर इसको पहले या बाद में दे सकते हैं उसकी ज़रूरत के हिसाब से। आंखों में अगर किसी को इन्फेक्शन हुआ है, छोटे छोटे दाने हो गए हैं पलकों के नीचे, आई इन्फेक्शन हुआ है, तो ऐसी कंडीशन को ठीक करता है। और यूटीआई की अगर किसी को प्रॉब्लम है जिसमें किडनी का इन्फेक्शन होना, ब्लैडर का इन्फेक्शन होना, यूरेटर स्वेल हो जाते हैं, इन्फेक्टेड हो जाते हैं, पेशाब जो है बदबूदार आता है, पेशाब में पस और ब्लड आने लगता है, खून के थक्के भी आने लगते हैं, तो ऐसी कंडीशन को ठीक करता है। और गाइस जब किसी को यूटीआई की प्रॉब्लम होती है तो उसके पेट के निचले हिस्से में दर्द रहता है, जिसको लोअर एब्डोमिनल पेन कहते हैं, तो यूटीआई के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। स्किन इन्फेक्शन के लिए बहुत अच्छा है। अगर किसी की स्किन टूट फूट गई है, मान लीजिए स्किन छिल गई है या कोई कट लग गया, सॉफ्ट टिश्यू का इन्फेक्शन फैल गया, तो ऐसी कंडीशन को ठीक करता है, इसमें काफ़ी फ़ायदा करता है। और इसके अलावा दोस्तों डॉक्टर हो सकता है कि अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से और कहीं भी इसका यूज़ कर सकते हैं। तो ओवरऑल अगर हम बात करें तो ये एक ऐसी मेडिसिन है जो बॉडी में होने वाले अलग अलग तरह के बैक्टीरिया यानी मल्टीपल बैक्टीरिया के इन्फेक्शन को ठीक करती है और पेशेंट को क्योर करती है। गाइज इसके अगर हम ब्रांड नेम की बात कर लें तो यहाँ तो ये जेनरिक नेम से आप मेरे हाथ में देख रहे हैं, बट इसके जो ब्रांड नेम होते हैं जैसे मार्केट में आपको ऑगमेंटिन इंजेक्शन के नाम से मिल जाता है जो कि काफ़ी फेमस है। साथ ही क्लैबम इंजेक्शन के नाम से भी आप ले सकते हैं जो कि काफ़ी फेमस होता है और ये 1.2 ग्राम की स्ट्रेंथ में आपको मिल जाते हैं। और कॉमन जो इसकी स्ट्रेंथ है वो डेढ़ सौ एम जी, तीन सौ एम जी, छः सौ एम जी और 1.2 ग्राम तक इसके इंजेक्शन आते हैं, जिनमें दोनों ही मेडिसिन का कॉम्बिनेशन रहता है। तो ये इस मेडिसिन के ब्रांड्स नेम और स्ट्रेंथ की हमने बात की। अब हम समझ लेते हैं कि अगर किसी मरीज को ये इंजेक्शन दिया तो उनको क्या साइड इफेक्ट आ सकते हैं। तो दोस्तों अगर किसी मरीज को डॉक्टर ये इंजेक्शन देते हैं तो मरीज में कुछ साइड इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं। कभी-कभी सभी मरीजों में नहीं होता है, बट कुछ मरीजों में साइड इफेक्ट होते हैं, जैसे कि मरीज को इंजेक्शन लगने के बाद बहुत ज्यादा पेट में गैस बनने लगती है, हेडेक होता है, उनका सरदर्द होने लगता है, पेट खराब हो जाता है, कभी-कभी मरीज को डायरिया जैसी कंडीशन हो जाती है, दस्त लग जाते हैं, स्किन पर इचिंग होने लगती है, स्किन पे खुजली हो सकती है, स्किन लाल हो सकती है। तो ऐसे कुछ साइड इफेक्ट जो है पेशेंट को आ सकते हैं। दोस्तों बात कर लेते हैं इसके Dose की। तो इसकी जो Dose है गाइज वो सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर की सलाह से लेनी होती है, डॉक्टर कंसल्ट करते हैं Dose देने के लिए। और ये इंट्रावेनस रूट से दी जाने वाली मेडिसिन है, आप यहाँ देख रहे हैं पाउडर फॉर्म में है मेडिसिन। तो इसको डिस्टिल वाटर के साथ जो है मिक्स किया जाएगा। इस तरह के डिस्टिल वाटर के साथ में इसको मिक्स करके मरीज को जो है इंट्रावेनस रूट से दिया जाता है। और इंजेक्शन लगाते समय जो स्टाफ है हॉस्पिटल का उनको ध्यान रखना पड़ता है कि मरीज को इंजेक्शन स्लो पुश किया जाए, जिससे कि मरीज को चक्कर या उल्टी जैसी समस्या ना हो। गाइज अगर मरीज को हार्ड पुश करते हैं या फास्ट पुश कर देते हैं तो उस समय मरीज को चक्कर आ सकते हैं और मरीज जो है जमीन पे गिर सकता है।
तो गाइज ये इसके कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं और इस तरह से कुछ सावधानी आपको रखनी होती है जब इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। तो गाइज अगर हम Dose की बात कर लें तो ये आपके डॉक्टर की सलाह से रहेगी। स्टडी के हिसाब से अगर हम बात करें तो एक एडल्ट के अंदर 25 mg पर केजी पर डे डिवाइड Dose में इसको दिया जाता है और बच्चों में ये Dose उनकी जरूरत और डॉक्टर की सलाह से हो सकती है। तो दोस्तों आप समझ लेते हैं कि इसमें किसको ये इंजेक्शन नहीं दिया जाएगा, कॉन्ट्राइंडिकेटेड है। तो गाइज अगर किसी को जॉइंडिस की प्रॉब्लम है या पहले कभी जॉइंडिस हुआ है तो उस कंडीशन में काफ़ी टेस्ट करने के बाद दिया जाता है। और अगर किसी को पेनिसिलिन ग्रुप की मेडिसिन से एलर्जी है तो उनको ये नहीं दिया जाएगा। और जो माताएं बहनें बच्चों को दूध पिलाती हैं, लैक्टेजिंग मदर हैं या जो प्रेग्नेंट हैं, तो वो अपने डॉक्टर को दिखाकर ही इसका यूज़ करें, ऐसे किसी के कहने सुनने से इसका बिल्कुल भी यूज़ ना करें। तो दोस्तों ये था आज की इस वीडियो में amoxicillin and potassium clavulanate injection के बारे में एक जानकारी वीडियो। मुझे उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा और इन्फॉर्मेटिव रहेगा और आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे। तो इन्हीं विशेष के साथ आप सेफ रहें, अपना ख्याल रखें। आपसे फिर मिलेंगे एक नई मेडिसिन नई जानकारी के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।